How to fix Android system web view not working problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि एंड्रॉयड सिस्टम Webview अगर काम नहीं करते आपके मोबाइल पे तो कैसे आपको सॉल्व करना है ये प्रॉब्लम, ये मैं आपको बताने वाला हूँ। ठीक है, वीडियो को आप पूरा देखें, सॉल्यूशन को फॉलो करें, प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा। ये सिस्टम Webview दोस्तों आपके मोबाइल पे एक बहुत ही इम्पोर्टेंट सेटिंग है, ठीक है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शन आप कह सकते हैं। तो सिस्टम Webview दोस्तों एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेट, अ, फंक्शन है आपके मोबाइल पे, जो कि आपके सॉफ्टवेयर के साथ अटैच रहते हैं। तो अगर दोस्तों वही काम करना बंद कर देते हैं मोबाइल पे तो कैसे कैसे आपको सॉल्व करना है यह जान लीजिए इस वीडियो को देख के। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को जो है सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके bell icon को क्लिक करें। अगर आपको ऑनलाइन जो है पैसा कमाना है तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक आपको मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। सबसे पहले आपको क्या करना है दोस्तों, एक बार प्ले स्टोर में जाइए, सिस्ट-, अ, एंड्रॉयड सिस्टम Webview को सर्च कीजिए एंड अपडेट चेक कीजिए। तो लास्ट अपडेट दोस्तों यहाँ पर हुआ था फरवरी सिक्सटीन ट्वेंटी ट्वेंटी वन, ठीक है। तो इसका जो अपडेट है वो ऑलरेडी मैंने कर दिया है। तो अभी दोस्तों आपके बारी है, आप इसको अपडेट कीजिए, जाके चेक कीजिए। और दोस्तों हो सके तो आप बेटा वर्जन को ज्वाइन कीजिए, ठीक है, बेटा वर्जन नीचे में तो उसको ज्वाइन कीजिए ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट जल्द से जल्द मिलते रहे। तो ये कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, सेटिंग पर जाना है। सेटिंग पर जाके दोस्तों स्क्रॉल डाउन करें एंड देन आपको क्या करना है, ऐप मैनेजमेंट पर क्लिक कर देना है। ऐप मैनेजमेंट, मैनेज ऐप या फिर इंस्टॉल ऐप करके आपको ऑप्शन मिल जाएगा। उसमें जाके आपको शो ऑल ऐप या फिर शो सिस्टम प्रोसेस उसमें क्लिक करना है। उसमें क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर थोड़ा सा नीचे में सिस्ट-, अ, एंड्रॉयड सिस्टम Webview मिल जाएगा, तो उसमें जाइए। उसमें जाने के बाद कर देना फोर्स स्टॉप। फोर्स स्टॉप करते हुए दोस्तों आपको स्टोरेज यूजर्स पर जाना है, क्लियर डेटा करके इसका डेटा को क्लियर कर देना है, ठीक है। एंड आपको क्या करना है, मोबाइल रिस्टार्ट कर देना है। उसके बाद दोस्तों चेक करके देखिए, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप जो है सॉल्यूशन को कीजिए, प्रॉब्लम सॉल्व कीजिए। अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो अच्छी बात है, अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होते तो दोस्तों आपको जाना है मोबाइल के सेटिंग पर। सेटिंग पर जाके दोस्तों आपको क्या करना होगा, स्क्रॉल डाउन करके अपना मोबाइल सॉफ्टवेयर को अपडेट कर देना है। मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट करने से आपके जो मोबाइल पे फंक्शंस वगैरह रहते हैं वो अच्छे से काम करना शुरू हो जाते हैं। तो मोबाइल सॉफ्टवेयर को अपडेट करें। सॉफ्टवेयर जैसे ही दोस्तों आप अपडेट करोगे आपका एंड्रॉयड सिस्टम Webview का प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगा। आपको सॉफ्टवेयर डाउनलोड ही नहीं करना है, मोबाइल पे इंस्टॉल भी करना है, ठीक है। उसके बाद ही सॉल्व होगा आपका प्रॉब्लम। तो इस तरीके से प्रॉब्लम को आप फिक्स कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर मान लीजिए बाय एनी चांस अगर सॉल्व नहीं होते हैं आपका प्रॉब्लम तो फिर क्या करना है। तो दोस्तों यहाँ पे आप जाइए मोबाइल के एडिशनल सेटिंग पर।
स्क्रॉल डाउन करें, बैकअप एंड रीसेट पर जाके रीसेट टू फैक्ट्री सेटिंग करना है, रीसेट सिस्टम सेटिंग ओनली करके आपको रीसेट कर देना है। उसके बाद दोस्तों आप जो है चेक कीजिए, ठीक है, जब आपका मोबाइल कम्प्लीटली क्लियर हो जाएगा उसके बाद आपका एंड्रॉयड सिस्टम वेबव्यू का प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगा। तो इस तरीके से प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो जो है पसंद आया होगा। Thanks for watching.